साप से हर कोई डरता है, किसी भी इंसान को ये पसंद नहीं होते और कोई भी आपने आसपास इने बरदाश नहीं कर सकता पर इंसान इतने सापों से डरते क्यों है? आज जादा तर लोग सिटीज में रहते हैं, कई सारे लोग ऐसे भी हैं, जिनका रियल लाइप में कभी साप से सामना भी नहीं हुआ पर जबी भी उन्हें पूचा जाता है कि वो साप से डरते हैं या नहीं, तो मैज़रिटी का अंसर होता है, हाँ पर ऐसा क्यों है? लोग इतने साप उसे डरते क्यों है? और क्यों कभी भी साप निकलने से इतनी आफरात फ्री मच जाती है? इसका कारण है कि पहले लोग जंगलों में और गाओं में रहते थे, उन्हें खाना ढूंडने के लिए लकड़िया लाने के लिए जंगल में जाना पड़ता था, वहाँ उन्हें कई सारी परिशानियों को सामना करना पड़ता था, जैसे जंगली शिकारी जानवर, बाग, बालू, चीता। उनमें साप का भी नाम शामिल है। पर ये बाग बालू, चीता जंगर में बहुत अंदर रहते थे और उनसे इंसानों का सामना होना बहुत रेर था। पर सापों के साथ ऐसा नहीं है। ये हर जगा पाया जाते हैं जैसे खेतों में सड़के किनारे यहां तक की घर के अंदर भी। ये साप बहुत ज्यादा खतरना होते हैं इनका जहर बहुत ज्यादा खतरना होता है। ये इंसानों को चुटकों में अपने जहर से मार सकते हैं। इसके कारण कई सारे लोगों की साप की काटनी के वज़े से जान जाती थी। इसके कारण इनकी काटन जन्रेशन से दूसरे जन्रेशन में आने लगा माता पीता अपने बच्चों को बताने लेगे कि अगर वो किसी साप को देखते हैं तो आसे तुरंत भाग जाए और ये डर फिर बढ़ता ही गया और आज की दिन भी है आज ज्यादा तो लोग शहरों में रहते हैं और कई सारे एक जन्रेशन से दूसरे जन्रेशन में ट्रांस्पोर होता गया ये हमारे सर्वावल इंस्टिंग का पार्ट है और इसके रिगार्डिंग कई सारे रिसर्च भी हुई है एक एकस्पेरिमेंट किया गया वहाँ छोटे बच्चों को दो इमेजिस दिखाई गई एक साप की और दुसरी फुलो की और उनसे पूचा गया कि आपको किस इमेज़ से ज्यादा डर लगता है तो कई सारे बच्चों ने साप की इमेजि Keith की तरफ इचारा किया ये इमेजिस बार-बार बदली भी गई जैसे साप और कैट्टर्स जैसे साप और मेंडक पर हर बार बच्चों ने साप की इमिज़स को ही डरावना बताया इस एक्सपेरिमिंट से ऐसा पता चला कि यह डर एक जीन्स से दुसरे जीन्स की में ट्रांसफोर होता है कई सारे चोटे बच्चे होते हैं जो सापो से या फिर स्पाइडर से नहीं डरते हैं और वो कभी कभी उन्हें पकड़ने भी चले जाते हैं पर होई बच्चे बड़े होने के बाद उनसे डरने लगते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि वो आपने बाब आपसे यह सिखते हैं वो जान बुच के ऐसे नहीं सिखाते पर वो खुद सापों से डरते है यह उन्हें देखकर उनके बच्चे भी उनसे डरने लगते है अगर आपका साप से कभी सामना नहीं हुआ है और आप फिर भी सापों से डरते है तो इसमें कोई बड़े बात नहीं है और उसमें आपके क खलिए खतरनक सापों में पाचवे नंबर पर है रेटल स्नेक यह साप् रेगिस्तान में पाया जाता है यह साप सबसे घुसल सापों में फिल utilizz में जाता है यह जहर नर्वस Schuldee क्रेंद पर पर हमला करता है जिसके कारन इतल हो इसके पूछ पर रैटल होता है जब यह इसे हिलाता है तब गुंगरू जैसी हावाज निकलती है इसलिए इसे रैटल स्नेक भी का जाता है चौते नंबर पर है ब्लैक ममबा यह साब पूरे आफरीका में पाय जाता है यह साब बहुत ज़्यादा खतरनक है यह साब दुनिया टॉक्सिक जहर होता है इसके काटने से 30 मिनिट के अंबर ही मौत हो जाती है पूरे नंबर पर है इन लेंड टैप ऑन इस साब के काटने की वज़य से 100 1200 जहर निकलता है यह इंसानों की जान ले सकता है किसी इंसान को आगर यह साब काटता है तो इसकी एक घंटे के अंदर ही मौत हो जाती है दूसरे नंबर पर है Tiger Snake, यह साफ ऐस्टिलिया में पाया जाता है इस साफ के काटने पर इसका जेहर नर्वस सिस्टिम पर आसर करता है जिसके कारण इंसान पैरलाईज हो जाता है और इंसान की मौत हो जिस सबके काटने के वज़े से 5 मिनिट के अंदर ही इंसान की मौत हो जाती है तो आशा करते हैं आपको इस वीडियो से कोई नहीं जानकरी मिली होगी मिलते हैं अगले वीडियो में किसी ने टॉपिक के साथ